मतलब में रोल कंट्रासेप्शन में प्रोजिस्टरॉन का ही है ना एसिटेट ना यह जो है दिस इस अन इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन and it is the contraception for 3 months provides contraception for 3 months बही कई बर ऐसे होता है कि a couple is planning for a baby child के लिए plan करना है लेकिन 3 महीने तक plan नहीं कर सकते या धाई महीने तक नहीं कर सकते क्योंकि घर में function है किसी की शादी है उसमें enjoy भी करना है तो ऐसे इसको delay करना हो अगर 2-3 महीने के लिए तो DCMPA का injection लगवा सकते है ठीक है? Now, second one is implants number B implants का best example है norplant ठीक है? यहाँ पर लिखते हैं यह सबसे अच्छा example है norplant बेटा यह जो norplant होता है इसमें ना 6 capsules होते हैं sialistic sialistic के मतलब silika के तो इसमें हम लिख सकते हैं six sialistic sialistic that means silica capsules capsules होते है और each containing 35 mg of LNG each containing 35 mg of LNG LNG आपको बताया था synthetic progestron होता है are implanted sub-dermally skin के नीचे dermis skin होती है na sub-dermally तो यह कैसे दिखाई देते हैं let us see यह six होते हैं यह skin के नीचे implant कर देते हैं and they provide contraception for for five years provides contraception for five years ठीक है पास साल तक pregnancy नहीं होगी तो देखी कितने easy methods हैं जिसमें यह प्रिग्रेंसी से बचने के बहुत सारे chances हैं तो यह जो हमने बात की थी DCMPA इसको DMPA भी कह सकते हैं और इसके और भी examples होते हैं दूसरे जैसे एक था depo provera येस इसके दूसरे examples भी लिख लेते हैं examples depo provera ये बस brand names अलग अलग हैं होते इसमें progesterone ही हैं और दूसरा है DMPA ठीक है? अब ये जो इसमें progesterone होता है ये gonadotropins के वो ही mode of action है जो pills का होता था ना FSH और LH को inhibit करता था तो उससे ovulation नहीं होना देता था अब ये जो nor plant है इसमें LNG होता है LNG की full form हमने क्या बताई थी? याद है आपको levonogastrol इसकी full form लिख लेते हैं ये शायद हमने पहले नहीं लिख की थी इस लिवेनो levonogastrol देखो L आ गया N आ गया orgestrol और G आ गया ये LNG की full form में ये synthetic progestron होता है और ये कौन सी tubes, capsules होता है silica के बने वे होता है ठीक है? और ये upper arm ये जो arm होता है ना इसके नीचे यहाँ पर implant हो जाता है पता भी नहीं चलता और धीरे-धीरे इसमें ते progestron भार निकलता रहता है और जिससे females में FSH और LH का जो secretion है वो काम होता जाता है और ovulation रूप जाता है राइट? So, this is all about what? This is all about this hormonal methods of contraception अब आते हैं कुछ terminal methods terminal methods आते हैं या post-conceptional methods आते हैं post-conceptional methods और इसको हम corrective methods भी कहते हैं So, next one is corrective methods of contraception या प्ऴर का र iki कौ सब्वार्थ में आते हैं आते हैं आते हैं तो हो गया, zygote भी बन गया, implant भी हो गया, है ना, तो अब क्या करें, अब बेबी को बर्स नहीं देना है, तो उस case में, वैसे हमें इस condition तक नहीं पहुचना चाहिए, तो इसके लिए number one है, abortion pills, abortion pills, ऐसी tablets, जो abortion cause कर देती हैं, वैसे आजकल जो females हैं, वो बहुत sensible हैं, अगर उनको लगता है, उनकी menstrual bleeding, जो है bleeding phase है, वो skip हो रहा है, या 3-4 दिन भी उपर हो रहे हैं, 5 दिन उपर हो रहे हैं, तो वो क्या करते हैं, pregnancy kids से pregnancy test कर लेते हैं, तो 10 दिन उपर होने के बाद, best चीज है, की abortion pill ले ली जाए, and that is the safe for the first, you know, 12 weeks, 12 weeks तक ले सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी ले ली जाए, उतना वो ज्यादा अच्छा रहता है, तो इसका best example है, mesopristol, right, example, mesopristol, यह जो mesopristol होती है, इसमें होता है, prostaglandin, मतलब growth factor, PGF 2 alpha, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, contains, PGF 2 alpha, यह factor इसमें present होता है, जो क्या करता है, it cause, अच्छा आपको याद है न, यह factor कव रिलीज होता था, जब parturition का time आता था, तो यह दवाई लेने से contraction शुरू हो जाते हैं, और वो जो body है, वो उस छोटे से embryo को parturition की तरह discard कर देती है, तो abortion हो जाता है, So, causes premature, premature what, premature severe uterine contractions, severe uterine contractions, ठीक है, बहुत ज़्यादा contractions होते हैं, pains होने लगते हैं, और जो baby है, वो discard हो जाता है, इसमें जो important point है, वो है, should be taken before, before 12 weeks of what, of pregnancy, इसके बाद लेते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है, कि baby discard हो या ना हो, बलकि उसके अंदर teratogenicity हो जाती है, मतलब, उसमें physiological, physical या mental abnormalities baby में हो सकती है, दूसरा जो तरीका है, that is called medical termination of pregnancy, जिसमें गाइनिकलोजिस्ट के पास जाकर, बच्चे को abort कराया जाता है, ठीक है, so second one is medical termination of pregnancy, माने MTP, अब MTP में क्या होता है, it is removal of the fetus surgically, right, it is removal of the fetus surgically, अब बेटा, ये वैसे भी न, practicing और skilled doctors या गाइनेक से कराना चाहिए, आप YouTube पर इसके वीडियो देख सकते हैं, कोशिश करनी चाहिए, ये condition आए ही नहीं, क्यूंकि इसमें baby के heart pair काट कर और तब उसको flush out किया जाता है, so it is also considered safe before 12 weeks of pregnancy, right, 12 weeks से पहले इसको safe किया जाता है, लेकिन government of India ने इसको 20 weeks तक allow कर सकता है, and this law was passed in 1971, so government of India, government of India, और ये भी आप mention कर सकते हैं, 1971, 1971, has allowed, has allowed MTP, lawfully up to 20 weeks, ठीक है, 20 हफते तक, 20 हफते का मतलब है लगभग साड़े चार महीने, उसके बात करने से mother की life को खत्रा हो जाता है, है ना, mother की life risk में आ जाती है, danger में आ जाती है, तो इसको government allow नहीं करती है, और gestating mother की death भी हो सकती है, right, अब ये जो है, वैसे तो 12 weeks of pregnancy, माने 1st semester तक safe होता है, 2nd semester में और भी ज़्यादा risky हो जाता है, right, अब जितने भी MTPs हैं, इनको, अब जैसे क्या होता है, पहले time में लड़कों के लिए लोग amniocentasis कराते थे, और amniocentasis कराने के बाद, अगर वो female होती थी, तो उसको discard कर दिया जाता था, तो ये गलत है, तो अब ये government of India ने पूरी तरीके से ban कर दिया है, और उसको legalize किया है, सिर्फ 5-4 महिने तक, मतलब 20 weeks तक, इसके बहुत सारे reasons भी हो सकते हैं, अब ऐसे conditions, जिनमें MTP allowed होता है, तो उसको हम लिखते हैं, conditions of MTP, conditions of medical termination of pregnancy, किस-किस condition में ये करे जा सकते हैं, सबसे पहली condition होती है, medical, medical condition कब होती है, जब baby की growth के कारण, mother की life danger में हैं, तो बिना किसी permission के doctor उसको discard कर देते हैं, right? तो number 8 is medical. वेन, वेन, प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी पुट्स मदर्स लाइफ इन्टू रिस्क, तब कराया जा सकता है, या फिर child के अंदर कोई inborn error of metabolism है, जैसे embryo में पता चल गया है, यह है, down syndrome है, turner syndrome है, सब हम genetics में पढ़ेते, तो second मतलब है genetic disorders, है ना, माने, इस condition को हम बोलेंगे eugenics, ठीक, इसमें लिखने की कोई जरुवत ही नहीं है, examples लिख लेते हैं, down syndrome, turner syndrome, etc. तब baby को अराम से discard किया जा सकता है, फिर अगर वो किसी trauma, अगर female किसी trauma में है, या humanitarian cause के लिए, मतलब अगर कोई rape की victim है, तब उसको अराम से हम discard कर सकते हैं, humanitarian cause, when female is a rape victim, तो emotionally वो trauma में होगी and she won't accept the child, तो इसलिए इसको discard कर दिया जाता है, अब दूसरा reason होता है, कई बार जो contraceptive devices use कर रहे हैं, वो काम ही नहीं कर रहे हैं, जैसे 98% success rate है, तो वो female, वो 2% में आगर उसको pregnancy होगी, तो next one is, failure of, failure of contraceptive devices, और एक रीजन और है, की गलती से प्रेगनेंसी हो गई, और पहले से दो तीन बच्चे हैं, और और बच्चे आगे नहीं चाहिए, तो दिस इस socio-economic, socio-economic, it means, when, already, when, already, required number of, number of, children, are present, तब भी ये किया जा सकता है, right, so, this is, these all are the corrective measures, मतलब एक बार, अगर गड़बडी से प्रेगनेंसी हो गई है, तो उस प्रेगनेंसी को हम कैसे ठीक करें, तो ये आता है इसमें, abortion और medical termination of pregnancy, actually, medical termination of pregnancy भी तो abortion ही हो गया, वो अलग बात है कि ये doctors ने किया, ये surgeons ने किया, है ना, और tablet से कर लिया, तो उसको simply हम abortion कहते हैं, अब कुछ surgical processes होते हैं, जो conception से पहले ही किये जाते हैं, उनको हम कहते हैं, terminal methods of contraception. क्रांड़ में ünमरा हैं, क्रांग से पॉबूंग जुदूंग बागा Terminal Methods of Contraception इसका मतलब होता है Surgically जो tubes होती है जो या तो ovum को लेकर आती है या sperm को लेकर आती है उन ducts को काट दिया जाए या बन कर दिया जाए या बांध दिया जाए ठीक है So दीजार्दी Surgical it involves It involves Surgical Ligation Ligation मतलब बांधना Cutting मतलब काटना Cutting Closing और Ligating तीनों काम किये जा सकते हैं ठीक है Ligating The Gametes Carrying Ducks The Gametes Carrying Ducks ठीक है इन ducts को काट दिया जाता है इसका जो rate होता है Success का वो 100% होता है ठीक है 100% Success rate लेकिन इसकी जो reversibility है वो difficult होती है But नमबर A तीक है जो फो पता है गयाक है तीक है थीक है सकतर होता है गया है